नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल शिवा शक्ति तंत्र रहस्य में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देंगे, अगर आप किसी साधना को काफ़ी पहले कर चुके हैं और उसकी मंत्र शक्ति दिन का दिन कमज़ोर होती जा रही है, या कहें कि जैसे आपने कोई साबर मंत्र कर रखा है या कोई वैदिक मंत्र कर रखा है जो आपको 10 साल या 15 साल या 20 साल पहले आपने साधना की है और निरंतर आप उसी मंत्र का प्रयोग कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि वो साधना जब आप किए होते हैं तब वो मंत्र ज़्यादा पावर से काम करता है, लेकिन उसके कुछ सालों के बाद उस मंत्र की शक्ति कुछ कमज़ोर सी पड़ने लगती है। तो ऐसे में उस मंत्र की शक्ति को परमानेंटली पावरफुल बनाने के लिए मैं आपको एक ऐसा अचूक प्रयोग बताने जा रहा हूँ जो कि वो बहुत ही कारगर है। आपको करना क्या है कि आप आसन पर बैठें और अपने गुरु का स्मरण करें, गुरु मंत्र का जाप करें, जो भी आपका नियम हो, 5 बार, 3 बार या 7 बार, 11 बार आप उसका प्रयोग करें। उसके बाद अपने इष्ट को याद करें। इसके बाद आपको लेना है हवन सामग्री, देसी घी, और अगर आपकी कोई तामसिक साधना है तो उसके साथ में आप शराब का भोग ले सकते हैं, नींबू ले सकते हैं और जायफल भी ले सकते हैं। ऐसे में उसके बाद आप हवन कुंड कुंड जलाएं और उसमें उपलों की आग हो, अगर उपलों की आग नहीं है तो फिर आप जो है कोयले की आग का भी उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस आधुनिक युग में सबके मकान पक्के हैं और ऐसे में हवन कुंड खोदना बनाना शायद संभव नहीं है। ऐसे में आप एक रेडीमेड हवन लें, उस पर अग्नि प्रज्वलित करें। उसके बाद आपको हवन सामग्री उसमें डालते हुए मंत्र को समर्पित करना है। मंत्र पढ़ें और हवन सामग्री डालते जाएं, देसी घी डालते जाएं और आगे स्वाहा उसको जोड़ें। इसके बाद आपको 108 बार आहुति देनी है देसी घी से, हवन सामग्री से मिक्सिंग करके, और देसी घी का चिराग जलाना है। आप देखना कि आपकी मंत्र में चैतन्यता बढ़ जाएगी, इसकी पावर बढ़ जाएगी और आपका मंत्र काफ़ी स्पीड से काम करेगा। भाइयों, इस प्रयोग को आप 6 महीने में या साल भर में हो सके तो महीने में एक बार अवश्य कर लेना चाहिए, ताकि आपकी मंत्र की चैतन्यता बढ़ी रहे और उसकी ऊर्जा प्रभावी ढंग से जिस जहाँ भी आप चलाना चाहें, जिस कार्य के लिए चलाना चाहें, वो चल सके। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह छोटी सी जानकारी समझ में आई होगी। आप अपना इस तरीके का प्रयोग करके अपने मंत्र की पावर को बढ़ा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।